नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का the study line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैं आप लोगों के लिए एग्जाम आने वाला है, तो आप लोगों के लिए मैं सेट बाय सेट जो है क्वेश्चंस डालता रहूँगा साइंस का। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए और आपको बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन है, विटामिन सी का सर्वोत्तम स्रोत है, तो इसका राइट आंसर होगा आंवला, ठीक है। दूसरा है फ्रेंड्स, मानव शरीर में गुर्दों का प्रमुख कार्य क्या होता है? तो शरीर से बेकार द्रव्य को बाहर निकालना गुर्दों का प्रमुख कार्य होता है। अगला है फ्रेंड्स, किसकी कमी से रतौंधी होती है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है। ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ईमानदारी से अंत तक देखिए, ठीक है। वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर करें। अगला है फ्रेंड्स, राइबोसोम पादप का भूमिगत प्रारूप है, तो क्या है? तना है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, चेचक के टीका का आविष्कार किसने किया था? तो एडवर्ड जेनर ने जो है चेचक के टीके की खोज की थी। अगला है फ्रेंड्स, शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी होती है? तो 206 जो है शरीर में कुल हड्डियों की संख्या होती है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शरीर की सबसे लंबी अस्थि कौन सी है? तो फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, शरीर में सबसे मजबूत हड्डी क्या है? तो जबड़े की हड्डी जो है शरीर में सबसे मजबूत हड्डी है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, हृदय एक मिनट में कितना बार धड़कता है? तो 72 बार एक मिनट में धड़कता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, खून का रंग लाल होता है, क्यों होता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, हीमोग्लोबिन यौगिक है प्रोटीन का, हीमोग्लोबिन किसका यौगिक है? प्रोटीन का। अगला है फ्रेंड्स, लाल रक्त कणिकाओं का जीवन काल कितना होता है? तो 120 दिन, ठीक है। लाल रक्त का जो होता है 120 दिन होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, रुधिर को थक्का जमाने में सहायक होता है, कौन होता है? तो विटामिन के जो है रुधिर को यानी कि खून को थक्का जमाने में सहायक होता है। अगला है फ्रेंड्स, रुधिर का तरल भाग होता है, क्या होता है? प्लाज्मा होता है रुधिर का। अगला है फ्रेंड्स, रक्त समूह में सर्वदाता और सर्वग्राही कौन सा होता है? तो सर्वदाता जो होता है फ्रेंड्स, जो सबको खून दे सकता है वो होता है ओ, और सबको यानी कि सबकी खून को एक्सेप्ट कर सकता है वो कौन होता है? AB, यानी कि सर्वदाता हो गया ओ, सर्वग्राही हो गया AB, ठीक है। चलिए अगला है फ्रेंड्स कि पित्त उत्पन्न होता है, तो पित्त उत्पन्न होता है किससे? तो यकृत में पित्त जो है उत्पन्न होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप कितना होता है? तो 120/80 जो है मनुष्य का जो है स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है। अगला है फ्रेंड्स, रक्त से अशुद्ध पदार्थों को अलग कौन करता है? किडनी, ठीक है, जिसको हिंदी में कहते हैं वृक्क, ठीक है। किडनी जो है अशुद्ध पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। अगला है फ्रेंड्स, शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? तो तंत्रिका तंत्र जो है शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, हाइड्रोफोबिया संबंधित है, तो हाइड्रोफोबिया जो है फ्रेंड्स कुत्ते के यानी कि कुत्ते के काटने से संबंधित है, ठीक है। हाइड्रोफोबिया रोग जो होता है फ्रेंड्स वो कुत्ते के काटने से होता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, वायरोलॉजी संबंधित है, वायरोलॉजी जो है फ्रेंड्स विषाणुओं के अध्ययन को क्या कहते हैं? वायरोलॉजी कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला कौन सा क्वेश्चन है देख लीजिए। अगला है फ्रेंड्स, खून का यानी खून थक्का नहीं जमता है किस रोग में? हीमोफीलिया रोग में, ठीक है। हीमोफीलिया रोग हो जाएगा फ्रेंड्स तो आपका जो है खून जो है थक्का नहीं होगा, खून जो है जमेगा नहीं, यानी कि किसी भी भाग का कट जाने पर वो ब्लड जो है हमेशा वो चलते रहेगा, वो रुकेगा नहीं, ठीक है। वो किस रोग में होता है? हीमोफीलिया रोग में होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ट्रेकोमा एवं ग्लूकोमा रोग संबंधित है किससे? आँख से, ठीक है। ट्रेकोमा और ग्लूकोमा रोग जो होता है फ्रेंड्स वो आँख से संबंधित है, आँख में होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन क्या है कि प्लाज्मोडियम, ठीक है, प्लाज्मोडियम परजीवी है किसका? मलेरिया का प्लाज्मोडियम परजीवी है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, पोजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? पोजिट्रॉन जो इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है, ठीक है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जड़ों के रूपांतरण का उदाहरण है। जड़ों का रूपांतरण का उदाहरण कौन कौन से है? मूली है, गाजर है, शकरकंद, ये सब जो है जड़ है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, तने के रूपांतरण का उदाहरण है। तना क्या क्या है? तो आलू तना होता है, अदरक तना होता है, प्याज तना होता है। अगला है फ्रेंड्स, लौह की मात्रा सर्वाधिक होती है, यानी कि लोहे की मात्रा सर्वाधिक किसमें होती है? पालक के पत्तों में, ठीक है। पालक की जो सब्जी होती है फ्रेंड्स, पालक के पत्तों में लोहे की मात्रा सबसे अधिक होती है। अगला फ्रेंड्स, स्वास्थ्य यानी स्वस्थ शरीर में खून की मात्रा कितनी होती है? तो 5 से 6 के बीच में जो है, 6 लीटर के बीच में जो है स्वस्थ शरीर के में खून होती है। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा संतुलित होती है। तो ऑक्सीजन की जो मात्रा होती है फ्रेंड्स वो किसके द्वारा संतुलित होती है? तो प्रकाश संश्लेषण के द्वारा जो है संतुलित रहती है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, कवकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कवकों के अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। और शैवालों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना, ठीक है। कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी, तो शैवाल के अध्ययन को क्या कहा जाता है? नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, हड्डियों में मुख्यतः पाया जाता है। हड्डियों में क्या पाया जाता है मुख्यतः? तो कैल्शियम और फास्फोरस पाया जाता है। कहीं कहीं पे आपको केवल कैल्शियम देखने को मिलेगा, आप लोग कैल्शियम भी टिक कर सकते हो, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है फ्रेंड्स, मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो 23 जोड़े होते हैं और 46 गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। और जोड़े के रूप में 23 होते हैं। आप लोग जब भी क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो आप लोग ध्यान में रखना कि जोड़ा पूछा गया या संख्या पूछा गया। संख्या पूछा जाएगा तो 46 देना है और जोड़ा पूछा जाएगा तो 23 जोड़े देना है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? तो रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। अगला फ्रेंड्स, इंसुलिन शरीर में बनती है। इंसुलिन जो शरीर में अग्नाशय द्वारा बनती है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है। तो पिट्यूटरी ग्रंथि किसमें पाई जाती है? मस्तिष्क में पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है। अगला है फ्रेंड्स, अगला क्या है क्वेश्चन कि दो प्रमुख वंशानुगत रोग बताइए, ठीक है। तो वंशानुगत रोग क्या है? एक वर्णांधता है, एक हीमोफीलिया रोग है, ठीक है। तो ये जो है वंशानुगत रोग होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, थायरोक्सिन हार्मोन स्रावित होता है कहाँ से? तो थायराइड ग्रंथि से जो है थायरोक्सिन जो है हार्मोन स्रावित होता है। अगला है फ्रेंड्स, मछलियाँ सांस लेती है, किससे सांस लेती है मछलियाँ? तो गिल्स से जो है सांस लेती है मछलियाँ, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, विटामिन ए का सर्वोत्तम स्रोत है तो गाजर। जिस तरह विटामिन सी का आंवला था सर्वोत्तम स्रोत, इसी तरह जो है विटामिन ए सबसे अधिक गाजर में पाया जाता है, बिल्कुल राइट। अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है जठर रस में पाया जाता है, तो जठर रस में क्या पाया जाता है फ्रेंड्स? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाया जाता है जठर रस में। अगला क्वेश्चन है, लाइकेन में परस्पर सहजीवी मौजूद होते हैं, तो लाइकेन में कवक और शैवाल जो है मौजूद होते हैं, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, लार में पाया जाने वाला एंजाइम होता है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन एंजाइम जो है लार में पाया जाता है। अगला है फ्रेंड्स, हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो लोहा जो है हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला तत्व है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि प्रोटीन का पाचन होता है, तो प्रोटीन का पाचन किसमें होता है? तो छोटी आंत में जो है प्रोटीन का पाचन होता है। अगला है फ्रेंड्स, भोपाल गैस कांड 1984 में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा, ईस्वी भी पूछा जाता है। तो भोपाल गैस कांड जो हुआ था फ्रेंड्स 1984 में हुआ था, उसमें कौन सा गैस जो है, गैसों का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड का जो है रिसाव हुआ था, ठीक है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन भी देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है काला हीरा, काला हीरा तथा काला शीशा कहते हैं, तो काला हीरा जो फ्रेंड्स कार्बोनेडो को कहा जाता है, परंतु काला शीशा याद रखिए, काला शीशा अधिकतर पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो काला शीशा जो ग्रेफाइट को कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है, तो स्टेपिस होती है, जो कि कान की हड्डी होती है, कान में होती है, ठीक है, स्टेपिस। और सबसे बड़ी हड्डी जांघ की हड्डी, फीमर की हड्डी, ठीक है, फीमर। अगला है फ्रेंड्स, जीवन रक्षक हार्मोन कहते हैं, तो जीवन रक्षक हार्मोन जो होता है फ्रेंड्स वो एड्रीनल हार्मोन को कहते हैं जीवन रक्षक हार्मोन, ठीक है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। अगला है फ्रेंड्स प्रकाश संश्लेषण। अगला है प्रकाश संश्लेषण अधिक होती है, तो लाल रंग के प्रकाश में जो है अधिक प्रकाश संश्लेषण होती है। अगला है फ्रेंड्स आत्महत्या थैली किसको कहा जाता है? तो लाइसोसोम को जो है आत्महत्या थैली भी कहा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स द्रवित पेट्रोलियम गैस है, तो द्रवित पेट्रोलियम गैस क्या है, यानी कि उसमें अधिकतर क्या पाया जाता है गैस में, तो ब्यूटेन और प्रोपेन जो है अधिकतर पाया जाता है, ठीक है। कहीं कहीं पे आपको केवल ब्यूटेन देखने को मिलेगा, तो आप ब्यूटेन भी टच कर सकते हैं। अगला फ्रेंड्स प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाता है, तो प्रोटीन की फैक्ट्री जो राइबोसोम कहलाता है, लेकिन आत्महत्या की थैली जो है लाइसोसोम कहलाता है, ठीक है, याद रखिए, कंफ्यूज मत होइएगा। अगला है फ्रेंड्स डीएनए और आरएनए है, तो दोनों जो है फ्रेंड्स न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है, दोनों क्या है, न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक अम्ल है डीएनए और आरएनए, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स मानव शरीर का सामान्य ताप होता है। देखिए अगर आपको फॉरेनहाइट में पूछा जाता है फ्रेंड्स, तो मानव शरीर का जो सामान्य ताप होता है वो 98.6 डिग्री फॉरेनहाइट होता है, जो आमतौर पर थर्मामीटर में देखा जाता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स अगर सेल्सियस में पूछा जाए कि कितने डिग्री सेल्सियस होता है मानव शरीर का तापमान सामान्य में, तो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। अगर केल्विन में पूछा जाए तो फ्रेंड्स 310 केल्विन होता है, ठीक है। तीनों को याद रखिएगा, तीनों में से कोई भी पूछा जाएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है।
अगला है फ्रेंड्स, मनुष्य में लिंग निर्धारण होता है, तो मनुष्य में जो लिंग निर्धारण होता है फ्रेंड्स वो पुरुष के क्रोमोसोम पर होता है, ना कि स्त्री के क्रोमोसोम में, यानी कि पिता पर निर्भर करता है कि वो लिंग यानी कि वो बेटा होगा या बेटी होगी, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, शरीर में मांसपेशियों की संख्या होती है, तो शरीर में जो कुल मांसपेशी होती है लगभग जो है 639 होती है, यानी कि 639 लगभग में होती है मांसपेशियां शरीर में। अगला है फ्रेंड्स, शरीर का सबसे कठोर तत्व होता है, तो शरीर का सबसे कठोर तत्व पूछा जाए फ्रेंड्स तो एनामिल, ठीक है। हड्डी पूछा जाए तो जबड़े की हड्डी, ठीक है। तत्व पूछा जाए तो एनामिल, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, संसार का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा होता है? तो शुतुरमुर्ग होता है, ठीक है। संसार का सबसे बड़ा पक्षी कौन होता है? शुतुरमुर्ग। फ्रेंड्स आपको बताना है कि संसार में सबसे बड़ा अंडा किस पक्षी का होता है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, संसार में सबसे बड़ा अंडा किस पक्षी का होता है, किसका होता है। अगला है फ्रेंड्स, अगला है खोपड़ी में कुल हड्डियां होती है, तो कुल हड्डियां होती है खोपड़ी में 8, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। खोपड़ी में कुल हड्डियों की संख्या 8 होती है। अगला है फ्रेंड्स, जीन के संश्लेषण से संबंधित व्यक्ति है, तो जीन की जो संश्लेषण से संबंधित यानी जीन का जो खोज किया था फ्रेंड्स हरगोविंद खुराना ने किया था, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, संसार का सबसे छोटा पुष्प कौन सा है? तो बुल्फिया जो सबसे छोटा पुष्प होता है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स, पुरुष जीन संगठन होता है, तो पुरुष में जो है फ्रेंड्स XY पाया जाता है, पुरुष में XY पाया जाता है, जबकि महिला में XX पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है फ्रेंड्स, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन मिलता है, तो जल से। प्रकाश संश्लेषण जो क्रिया करते हैं उसमें ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है? तो जल से मिलता है, H2O, O जो है फ्रेंड्स जल से मिलता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स, अगला है प्रकाश संश्लेषण के लिए, तो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक क्या होता है? तो प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है CO2, carbon dioxide, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मधुमेह रोग होता है, तो मधुमेह रोग जो होता है फ्रेंड्स इंसुलिन की कमी के कारण होता है, ठीक है। अगला है फ्रेंड्स, पौधे का मुख्य प्रकाश संश्लेषी अंग कौन सी होती है? तो पत्ती होती है। प्रकाश संश्लेषण जो करता है फ्रेंड्स पौधा, तो वो उसका मुख्य अंग होता है पत्ती, ठीक है। पत्तियों के द्वारा ही प्रकाश संश्लेषण किया जाता है पौधों के द्वारा। अगला है फ्रेंड्स, अगला है ब्रोंकाइटिस एक रोग है, किसका? तो कृत्रिम हृदय का जो ये एक रोग है, ठीक है। चलिए आज के दिन का ये लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि एक लड़का अपने पिता से क्रोमोसोम पाता है। जब भी कोई लड़का पैदा होगा फ्रेंड्स तो पिता से जो है आपको 22 + Y जरूर मिलेगा, तभी जाकर के बेटा होगा, ठीक है। अगर 22 + X मिल गया तो वो बेटी हो जाएगी, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको इंपॉर्टेंट वीडियो कराया, ठीक है। ये प्रैक्टिस सेट 1 कराया, आपको ये कैसा लगा वीडियो एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर करें। साथ ही जो मैंने क्वेश्चंस आप लोगों से पूछा है उसका भी आंसर सही सही दें, ठीक है। चलिए इसी तरह का वीडियो फिर नेक्स्ट वीडियो में ले लाऊंगा, ये पार्ट 1 है। आप लोग बने रहिए मेरे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।